उत्तर भारत में सर्दी का सितम जारी है। सुबह और शाम को जमकर कोहरा पड़ रहा है। वहीं हवाओं ने कंपकंपी छुड़ा दी है। भारतीय मौसम विभाग ने बताया है कि सर्दी का सितम आने वाले तीन दिनों में और भी बढ़ता हुआ दिखाई देगा। उत्तर भारत के कई इलाकों में धूप गायब है और स्थिति पूरी तरह से कोल्ड डे की बनी हुई है। जम्मू कश्मीर से लेकर पूर्वी उत्तर प्रदेश में कोहरे का कहर जारी है। मौसम विभाग ने बताया है कि 9 जनवरी तक कई प्रदेशों में हल्की से भारी बारिश भी होने संभावना है। इसके कारण सर्दी और बढ़ेगी। इसके साथ ओले पड़ने की भी आशंका है। ओला गिरने के कारण फसलों को नुकसान हो सकता है। खास तौर पर sarson की फसल को काफी नुकसान पहुंच सकता है। केरल और तमिलनाडु में बारिश मूसलाधार बारिश का क्रम बना हुआ है। यहां तेरह सेंटीमीटर तक बारिश हुई है। भारतीय मौसम विभाग ने रिपोर्ट में बताया है कि राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब के कई इलाकों में घना कोहरा बने रहने की संभावना है। इसकी दृश्यता 50 मीटर से भी कम की हो सकती है। इसके कारण रेल, हवाई और सड़क यातायात भी प्रभावित रहेगा। मौसम विभाग ने बताया है कि सर्दी का सितम यूं ही जारी रहेगा। नए पश्चिमी विक्षोभ के कारण 8 और 9 जनवरी को हल्की बारिश होने की संभावना है। गरज चमक के साथ ओले भी पड़ने की संभावना है। इसके कारण सर्दी और बढ़ेगी। कई इलाकों में कोहरे का प्रभाव बना रहेगा। मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ के कारण दिल्ली में 8 और 9 को बारिश की संभावना बन रही है। कई इलाकों में छिटपुट बारिश हो सकती है। ऐसे में सर्दी और बढ़ेगी। मौसम विभाग ने बताया है कि 8 और 9 जनवरी को कई इलाकों में पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव देखने को मिलेगा। इसके कारण कई जगहों पर छिटपुट बारिश होगी। कोहरे का कहर ऐसे ही जारी रहेगा। पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव मध्य प्रदेश में भी 8 और 9 जनवरी को देखने को मिलेगा। इसके कारण यहां भी कई जगहों पर छिटपुट बारिश देखने को मिल सकती है। Bureau report, market times TV.